हलो अबरीबवन, वेलकम बैक तो मैं चानल इंडिन वाइफ और डूटी मैं अखु रशनी गाइस कैसे हो आप सब आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी होम रेमिडी जो की आपकी बोडी की पूरी मैल को हटाएगी आपकी पूरी बोडी की स्क को पहले से गोरा बनाएगी यानि कि आपकी जो भी स्किन टोन है उससे तीन से चार्ड जो है न टोन वो ब्राइटन करेगी यह ओम रेमिडी बहुत ज़्यादो एफेक्टिव है यह आपकी पूरी बोडी की कंप्लेक्शन को निखारेगी डेट स्किन को रिपेर करेगी पूरी बोडी की स्किन को निखारने के लिए स्किन को एकदम से ब्राइटन करने के लिए पहले से फ्रियर बनाने के लिए आज जो मैं फॉर्मूला आपके साश्यर कर रही हूँ उसके लिए मैंने यहाँ पर वन स्कून ओट्स लिये हैं आप यहाँ ओट्स का पाउडर भी ले सकते हो ओट्स के अंदर सेपनिन होता है जो कि हमारी स्किन ब्राइटनिग के लिए काफी ज्यादा बैनिफिशिल रहता है तो वन स्कून यहाँ मैं ओट्स ले रही हूँ वन स्पून में यहाँ पर लोगे ग्रैम फ्लॉर यानि की बेसन बेसन जो है वो स्किन को अच्छे से ब्राइटन करने के लिए मैल को निकालने के लिए काफी अच्छा रहता है और आप अच्छे से जानते हो कि जितने भी दाग धब्बे होते हैं पूरी बाड़ी पर फेस प तो इसलिए मैं यहाँ पर वन स्पून ग्रैम फ्लॉर यानि की बेसन ले रही हूं वन स्पून ही मैं यहाँ पर ले रही हूं लिक्राइस पाउडर यानि की मुलेठी का पाउडर मुलेठी का पाउडर जो होता है यह बहुत बहुत बेनिफिशल है आपकी स्किन को ब्राइ जैसा कि आप जामते हो winter season है तो winter season में पूरी body की जो skin है वो moisturize होना भी बहुत जादा जरूरी है तो मैं इसलिए यहाँ पर add करी हूँ glycerine glycerine भी यहाँ पर में one spoon की quantity में लूगी मैंने spoon बीच में रखा हुआ है and one spoon मैंने यहाँ measure कर लिया है इसको और इसके अंदर add करी हूँ glycerine skin whitening के लिए अच्छा होता है skin से जितनी भी dead layer होती है उसको हटाती है winter में यह आपकी skin को बहुत अच्छे से moisturization भी provide करती है तो अब मैं इसके अंदर next यहाँ add करूँगी raw milk इनकी कच्चा दूद कच्चा दूद जो है हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे उतना डालना है हमने जितनी में यह paste ready हो जाए कच्चा दूद लेक्टी कैसर से भरपूर होता है skin को white and brighten करता है दाग धबो को, pigmentation को यह जितनी भी skin problems होती है उनको lighten करने में बहुत बहुत helpful रहता है तो यहां बरना एक से डेड़ चमच के करीब जो raw milk में आड़ किया है यह sufficient है, कुछ लोग कहेंगे कि raw milk अगर available ना हो तो कोई दिक्कत नी है, जो boiled milk होता है उसे थोड़ा सा ठंडा कर लेजे ठीक है, वो गरम नहीं हो ना जी ठंडा कर लेजे और फिर उसको इस्तेमाल में लाइए अच्छा result आपको देखने को मिलेगा तो इस तरह से यह आपका paste रड़ी हो जाएगा और इस paste को आपने अपनी पूरी body पर अपलाई करना है यह formula आपने कब follow करना है नहाते type जब आप नहाने के लिए इनकी बात लेने के लिए जाओगे तो इस तरह का यह जो paste है ना इसे ready कर लीजिए और फिर जो है इसे अपनी पूरी body पर apply करके massage दीजिए massage देने से क्या होगा सारे dead layer गंदगी हटेगी जो गर्दन पर मैल की परते हैं बाजू पर पूरी body पर मैल की परते हैं वो मैल की परते जो है exfoliate करने से ही हटेंगी तो यह जो है ना यह आपकी body की skin को exfoliate करेगा नरिश करेगा आपके complexion को brighten करेगा इसको लगा कर अच्छे से massage दीजिए 5 minutes कम से कम और फिर जो है lukewarm water के साथ बात ले लीजिए नहा लीजिए इसको उतार लीजिए ध्यान रखना है आपने इस formula को follow करते टाइम swap का इस्तेमाल इनकि साबून का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है अगर आप इस formula को लगातार एक महीना करते हो तो आपको बहुत जदर difference नज़राएगा और एक महीना आपने साबून का इस्तेमाल अपनी बाडी पर बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि अगर आप swap वेगरा यूज़ करोगे तो इसका जो good effect है वो आपकी skin को बहुत कम मिलेगा ठीक है ना minor मिलेगा तो हमें अच्छा result लेना है तो हम इस ही को लगाएंगे ये जो है sop से 10 गुना ज़्यादा बढ़िया है ठीक है chemical free है तो इसका result आपको अच्छा देखने को मिलेगा आप इसको try करके जरूर जूर देखिएगा so guys I hope आपको आज का एक वीडियो बहुत पसंद आया होगा पसंद आया तो वीडियो को जाज जद लाइक तीचे और comment करके बताईएगा जरूर कि आपको मेरी वीडियो कैसे लगती है वीडियो से related जो भी आपका सवाल है नीचे comment करके आप पूर सकते हो मिलूंगे आपको फिर से एक अच्छे से information वीडियो के साथ अब तक के लिए take care and bye bye